मिस्टर कृष्णा, कॉंग्राचुलेशन्स, पेटा हुआ है, मैंने हमारे पेटे का ना, रोहित रगा क्रिस फोर में दो सुपर हीरो को क्यो रखा जा रहा है, क्या इस फिल्म में टाइगर स्राप को भी लिया जाएगा और कैसे बनने जा रही है ये फिल्म दो हजार करोणी, रितिक रोसन की क्रिस फोर पर लागडाउन में तेजी से काम हुआ, और अब राकेश रोसन ने फिल्म के स्क्रिप्ट लॉक कर दी, और फिल्म कास्टिंग के स्टेज पर पहुँच चुकी है, खबर है कि फिल्म में रि स्क्रिप्ट के साथ सुपर हीरो का किरदार निभाती दिखेंगी, गौर तुलब है कि राकेश रोसन की पिछली फिल्म, क्रिस्थ्री में कंगना रनाउत भी एक सुपर वुमन थी, और अब वो फिल्म का ये एंगल छोड़ना नहीं चाहते, इस बार स्रीज की सुपर हीरो होंगी किर्ती सेनन, वहीं फिल्म की दूसरी हीरोईन पर फिल्हाल विचार चल रहा है, हलांकि इस से पहले फिल्म के लिए दीवका पदुकोर्ण और केटिना कैव के नाम की भी चर्चा हुई थी, लेकिन शायद बात नहीं बनी, अब फिल्म के लिए किर्ती सेनन का नाम लगवक फाइनल माना जा रहा है। गवर तलब है कि किर्थी सैनन के लिए पिछला साल सांदार रहा था। और अब इस साल अगर वाकई ये फिल्म किर्थी के हिस्से में आ चुकी है तो 2020 में इससे अच्छी खबर उनके लिए और क्या हो सकती है। अफवाहें थी कि किर्थी सैनन रिदिक रोसन के अपोजिट परहा खान के सत्ते पर सत्ता रिमेक में दिखाई दे सकती है। और आब तक तो दर्सक इन अफवाहों से खुसी थे। लेकिन अब लगता है कि आखिर किर्थी और रिदिक को एक साथ लाने के बारे में राकेश रोसन ने ही सोच लिया है। बस इस खबर पर कोई अफवाह की सेंद ना लगाए। वहीं दूसरी तरफ अगर फिल्मी कलियारों की बात माने तो इस फिल्म में टाइगर स्राप को भी कास्ट किया जा सकता है। कुछ दिनों पहले एक खबर आई थी कि इस फिल्म में बिलन के रूप में नवाजुदीन सिद्द्की हो गें। लेकिन अब खबर आ रही है कि नवाजुदीन सिद्द्की के साथ टाइगर स्राप भी बिलन की भूमका में दिखाई देंगे। अगर किसी फिल्म में इतने बड़े बड़े सुपरस्टार काम करेंगे तो ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर आराम से दो हजार करोन का बिजनिस कर सकते। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर दो हजार करोन का बिजनिस करेगी। झाल झाल